हाय एवरीवन, तो डिस्कस करेंगे फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस को। फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस काफी ज्यादा पैनिक हो गया मार्केट के अंदर। स्टॉक कल गिरा 20%, आज गिरा 10%। क्या है स्टॉक के गिरने का कारण? क्या स्टॉक को यहाँ खरीद लें, क्योंकि स्टॉक यहाँ काफी सस्ता नजर आता है इसकी वैल्यूएशन के हिसाब से भी, क्योंकि इसकी प्राइस टू बुक जो है अभी 283 पर है, प्लस जो स्टॉक का प्राइस है 333 है, तो प्राइस टू बुक 1.11 के पास में स्टॉक आ गया है, नीचे की तरफ है काफी। ठीक है, खरीदना है नहीं खरीदना है, लॉन्ग टर्म का क्या व्यू बनेगा, मैनेजमेंट की क्या आगे जाके परफॉर्मेंस बन सकती है, प्रेजेंटेशंस क्या कहती हैं, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं आपको पूरी एक्सप्लेन करूंगा, आपको काफी कुछ, अगर आप मार्केट में नए हो आपको सीखने को भी मिलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो जो है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए होगा, कोई भी बाय की recommendation मैं आप लोगों को नहीं दूंगा। बाय करना है, सेल करना है, आप अपना डिसीजन खुद लेंगे, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करेंगे, उसके बाद ही कोई बाय सेल आप इसके अंदर करेंगे। ठीक है, तो सीधा आपको समझाता हूँ कि एक्चुअली वो प्रॉब्लम आ कहाँ रही है। तो ये है फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस, कंपनी के नाम में है माइक्रो, ठीक है, माइक्रो फाइनेंस, जो मैंने पहले भी इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किया था। यहाँ पर एक वीडियो मैंने डाली थी ऑलमोस्ट 2 महीने पहले, 3 महीने पहले, ये रहा वो वीडियो, ठीक है, फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस। आप 3 मिनट के बाद देखोगे तो वहां मैंने एक्सप्लेन किया है कि माइक्रो फाइनेंस कंपनीज के चैलेंजेस क्या होते हैं और प्रॉब्लम्स होती क्या हैं। जो लोग नए हैं उनको बता दूं कि माइक्रो मीन्स छोटे छोटे लोन्स, 10,000, 15,000, 20,000, 50,000 के लोन्स, ठीक है। वो प्रेजेंटेशन में कंपनी ने वो नंबर भी दिया हुआ है कि एवरेज लोन कितने का ये लोग देते हैं। तो बेसिकली उस लोन के अंदर प्रॉब्लम ये आती है कि उसको रिकवर करने की सारी प्रॉब्लम आती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने टीयर 2, टीयर 3 सिटीज़ के अंदर लोन दे दिया, ठीक है, वहां पे किसी ने इनसे लोन मांगा, उसको अपने मान लो कोई शॉप खोलनी है या फिर मान लो कोई उसको बिजनेस करना है छोटा मोटा, तो व्यक्ति क्या करेगा, पैसा लेगा, अपना काम करेगा और फिर काम करके जो कमाएगा वो चुकाएगा। बेसिकली क्या होता है कि जब व्यक्ति पैसा ले लेता है, अगर वो वापस नहीं कर रहा है, मान लो वो टीयर 2 सिटीज से निकल के अपने टीयर 3 गांव से निकल करके शहर की तरफ चला गया पैसा लेकर के, अब आप कैसे रिकवर करो, कहाँ ढूंढोगे उसको? सबसे, सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखो ये है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि मान लो अगर वहां पर फ्लड्स आ गए, अब फ्लड्स आने से क्या होगा कि जो काम धंधा है वो सब रुक जाएगा, तो पैसा वैसे रिकवर नहीं कर पाओगे। प्लस पंजाब में पिछले साल इनको काफी डेलिक्वेंसी बिहेवियर देखने को मिला था। डेलिक्वेंसी बिहेवियर का मतलब ये होता है कि लोग लोन पे लेकर के पैसा वापस नहीं करते, मतलब लोग पैसा तो ले रहे थे लेकिन वापस ही नहीं कर रहे थे। और वहां पे मोर देन 30 ब्रांचेस के अंदर इन्होंने लोन देना बंद किया था और इन्होंने कोशिश करी नए लोगों को हायर करके अपना पैसा रिकवर करने की कोशिश करी, जो कि ज्यादा रिकवर नहीं हो रहा था। तो ये प्रॉब्लम पहले से ही आ रही थी। अब एकदम से प्रॉब्लम ये आती है कि इनके एनपीएस स्पाइक कर जाते हैं। अब एनपीए क्या होता है मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, क्वार्टर में जो मैंने समझाया पहले भी, जो लोग नए हैं उनको बताया था कि एनपीए का मीनिंग होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, वो पैसा जो आप रिकवर नहीं कर पा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आपने मान लो 1 करोड़ का लोन दिया है, ठीक है, अब 1 करोड़ मान लो आपने, अ, 100 लोगों को लोन दिया है एक एक लाख रुपए का, तो अब उस एक एक लाख रुपए में से आपको 2.89% पैसा जो है वापस नहीं मिल रहा है। मतलब कि 1 करोड़ का टोटल पैसा जो आपने मार्केट में दिया हुआ है उसमें से 2.89% नहीं आ रहा है। नेट नेट मैं इसको 3% मान लेता हूँ, तो 3 लाख रुपए वापस नहीं आ रहा है। 1 करोड़ का 3% 3 लाख हो गया। तो सुनने में बड़ा कम लगता है कि यार 97 लाख तो रिकवर हो रहा है ना, 3 लाख नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, लेकिन आपने कमाया कितना 1 करोड़ के ऊपर, ये देखो ना आप, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने 1 करोड़ पे कमाया कितना, फॉर एग्जाम्पल आपने ब-, अ, 15% भी दिया था मान लो टो-, टो-, टोटल पैसा मार्केट में, तो आपने ब्याज लिया 15 लाख रुपए, लेकिन उस 15 लाख के अंदर आपको एम्प्लॉय कॉस्ट भी देनी है, आपको ऑफिस की कॉस्ट भी देनी है, आपको अपने सॉफ्टवेयर भी मैनेज करने हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें मैनेज करनी है। और तीन लाख रुपए तो वैसे ही वापस नहीं आया, तो पंद्रह में से तीन लाख तो वैसे ही चला गया, तो नेट नेट कंपनी क्या होती है, लॉस में आ जाती है। तो वही चीज़ यहाँ पर होती है, जितना ज़्यादा एनपीए बढ़ता है ना, देखने में परसेंटेजेस बहुत छोटे छोटे लगते हैं, टू परसेंट थ्री परसेंट, लेकिन आप क्या कर रहे हो, आप तो मार्जिनली परसेंटेज ही कमा रहे हो ना, ब्याज ही तो कमा रहे हो। और क्या है उसमें से आपको खर्चे भी निकालने हैं, आपको अपने ऑफिस मेंटेन करने हैं, सारी चीज़ें मेंटेन करनी है, आपको लीगैलिटीज मेंटेन करनी है, कंप्लायंसेज मेंटेन करने हैं, कहाँ से आएगा वो पैसा अगर आप इतने एनपीए करोगे तो। वही चीज़ हुई, इनको पैसा रिकवर नहीं हुआ, कुछ दो तीन परसेंट इन्होंने यहाँ पे रिकवर नहीं किया। प्लस इस क्वार्टर के अंदर इनके एनपीए जो दो तीन परसेंट के आसपास थे वो बढ़ करके चले गए सीधा कहाँ पे, पाँच परसेंट पे। और वो कहाँ पे है वो यहाँ मेंशन किया हुआ है। देखो G N P A two point eight nine percent था लास्ट क्वार्टर में, इस क्वार्टर में five point four six percent हो गया, एकदम से स्पाइक हो गया। अब आप बोलोगे यहाँ पे क्यों नहीं बढ़ रहा था, एकदम से यहाँ क्यों बढ़ गया? तो कंपनीज क्या करती है, माइक्रो फाइनेंस कंपनीज या कोई भी अगर जो फाइनेंस कंपनी होती है वो कोशिश करती रहती है कि हम कस्टमर से रिकवर करने की कोशिश करते रहें, कोशिश करते रहें। जब बिल्कुल इनको ये अंदाजा लग जाता है इनकी टीम्स को कि अब पैसा नहीं मिलेगा, फिर ये लोग इसको राइट ऑफ करते हैं कि इस, अब इस पैसे को हटाओ, ठीक है, अब ये पैसा नहीं मिलने वाला है। तो वही चीज़ हुआ, इन्होंने सारी चीज़ें एक साथ ऐड कर दी इस क्वार्टर के अंदर, जितने भी इनको लोकेशन से पैसे नहीं मिलने वाले थे, और उसको ऐड करके इन्होंने क्या किया, अपने प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के अंदर वन टाइम के अंदर इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, देखो ये मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, इंपेयरमेंट का मतलब होता है एक बारी के अंदर हिट लेना, ठीक है, मतलब कि आपका जो रेवेन्यू है यहाँ पर आपने वो टोटल किया, रेवेन्यू के बाद आपने खर्चे माइनस करने शुरू करे, उस खर्चे के अंदर आपने अपना वन टाइम हिट लिया 348 करोड़ का, मतलब कि ये पैसा जो है अब नहीं मिलने वाला है, अब ये पैसा हमें अपने प्रॉफिट एंड लॉस में से शट ऑफ करना पड़ेगा, राइट ऑफ करना पड़ेगा। जबकि पिछले क्वार्टर में इन्होंने quarter one F Y twenty four में सिर्फ 75 करोड़ इंपेयरमेंट लिए थे और quarter four F Y twenty four में एक सौ अट्ठारह करोड़, ठीक है। लेकिन इस बार सबसे ज्यादा किया है, सबसे ज्यादा करने की वजह से इनको क्या हुआ, प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर नेट 50 करोड़ आया, टैक्स एक्सपेंस नेगेटिव आया और उसके बाद में यहाँ पर नेगेटिव जो है इनका लॉस आ गया। आई होप आपको एक आइडिया लग गया होगा कि एक्चुअली में ये स्टॉक गिरा क्यों है, प्रॉब्लम आई कहाँ पे, क्योंकि इनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जो पैसा रिकवर नहीं हो रहा है वो बढ़ गया। अब काफी लोग बोलेंगे ठीक है भाई इतनी कहानी हमें समझ आ गई, नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ गया, पैसा रिकवर नहीं हुआ, ये एक रिस्की बिजनेस है, तो अब करें क्या? तो देखो रिस्की है नो डाउट, जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि अगर आप एक कोलेटरल वाली कंपनी खरीदते हो, जैसे कि मुथूट फाइनेंस हो गया, मुथूट फाइनेंस क्या करता है या फिर चोलामंडलम क्या करता है, कस्टमर से गोल्ड ले लेता है और गोल्ड लेने के बाद उसको गोल्ड की वैल्यू का पैसा दे देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर गोल्ड की वैल्यू एक लाख रुपए है, कस्टमर को सत्तर अस्सी हजार नब्बे हजार तक का लोन मिल जाता है। कस्टमर अगर ना चुकाए तो लोन आप अपना गोल्ड बेच के पूरा कर सकते हो। यहाँ पे ऐसा नहीं होता। यहाँ पे क्या होता है, कस्टमर ने नहीं चुकाया तो आपको सीधा खुद ही हिट लेना पड़ेगा अपने प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, आप कहीं से उसको रिकवर नहीं कर सकते क्योंकि ये माइक्रो फाइनेंस है, कोई भी सिक्योरिटी कस्टमर से नहीं ली जाती। अब प्राइस टू बुक जो है वैल्यूएशन के हिसाब से सस्ता हो गया है, आप देख सकते हो प्राइस टू बुक इसने ट्रेड किया 2.9। प्राइस टू बुक का मतलब क्या होता है, जितनी वैल्यू इसकी बुक में है, जितना पैसा बैलेंस शीट में है, उसको नंबर ऑफ शेयर होल्डर से डिवाइड किया जाता है, वो एक वैल्यू निकल करके आती है। तो वो वैल्यू 283 है, आज स्टॉक की वैल्यू 313 है, मतलब ऑलमोस्ट स्टॉक की वैल्यू अगर टेन परसेंट गिरती है तो प्राइस टू बुक के पास में आ जाएगी। इसने ट्रेड किया है प्राइस टू बुक लगभग लगभग टू पॉइंट नाइन थ्री तक और आज ये वन पॉइंट वन पर है, मतलब कि सिक्सटी सिक्स परसेंट स्टॉक आपको अपने टॉप से सस्ता मिल रहा है। तो क्या ये सस्ता है? तो डेफिनेटली देखो सस्ता तो है स्टॉक यहाँ पर, ठीक है। अब मैं आपको इसको खरीदने के लिए एनकरेज कर रहा हूँ? नहीं, मैं बिल्कुल एनकरेज नहीं कर रहा हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि इसमें रिस्क भी थोड़ा सा है। रिस्क ये है कि देखो स्टॉक यहाँ सस्ता है, हम खरीद सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है खरीदने के लिए, लेकिन आपको लॉन्ग टर्म का व्यू होना चाहिए। लेकिन उसके पहले आपको एक दो चीज़ें ये समझनी जरूरी है कि ये लेंडिंग का बिजनेस है और इनको लास्ट ईयर पंजाब में प्रॉब्लम आई, हो सकता है इनको प्रॉब्लम हरियाणा में आ जाए, इनको प्रॉब्लम मध्य प्रदेश में आ जाए, इनको प्रॉब्लम साउथ इंडिया में आ जाए या कहीं और आ जाए जहां जहां पे ये लोग एक्सपेंशन कर रहे हैं। नो डाउट कंपनी काफी अग्रेसिव एक्सपेंशन कर रही है। अगर आप इनका क्वार्टरली नंबर्स देखोगे, जितनी भी ब्रांचेस ये लोग ऐड कर रहे हैं वो काफी ज्यादा है, ठीक है। अगर आप यहाँ कहीं देखते हो, देखो जैसे मान लो यहाँ पे एक चीज समझने वाली है, डिसबर्समेंट। डिसबर्समेंट का मीनिंग ये होता है कितना पैसा आपने मार्केट में लोन दिया। तो ये हर क्वार्टर में लगभग लगभग तीस परसेंट से ग्रो कर रहे हैं। मतलब आपने मान लो इस क्वार्टर में एक करोड़ दिया, अगले क्वार्टर में एक करोड़ तीस लाख दिया, उससे अगले क्वार्टर में एक करोड़ सिक्स छियासठ लाख दिया, मतलब कि फिर अगले बार दो करोड़ दे दिया। आप तीस तीस परसेंट हर बार लोन ज्यादा दे रहे हो हर क्वार्टर के अंदर। तो क्या ये ग्रोथ अच्छी है? ये ग्रोथ फैंटास्टिक है। आप बहुत अग्रेसिवली मार्केट के अंदर लोन बांट रहे हो, लेकिन एक चीज का ध्यान रखो, जब आप इतना तीस परसेंट सी ए जी आर से डिसबर्समेंट करते हो तो आपके जो एन पी एज हैं वो भी बढ़ते हैं, क्योंकि आपको अपनी स्क्रूटिनी मजबूत करनी होगी। अगर आप स्क्रूटिनी मजबूत नहीं करोगे, अपने कंप्लायंसेस, अपनी अंडरराइटिंग मजबूत नहीं करोगे, तो वहां पे डेलिक्वेंसी बिहेवियर देखने को मिलेगा। लोग आसानी से मिला हुआ पैसा जल्दी वापस नहीं करते। अब जिनके पास में भी ये स्टॉक है, ठीक है, कंपनी की ग्रोथ को देखते हुए थर्टी परसेंट की मेरे अकॉर्डिंगली ये रेवेन्यू कंपनी आगे कंटिन्यू करेगी, क्योंकि इन्होंने जो पास के लोन दिए हुए हैं, पुराने डिसबर्समेंट्स हैं, ऑफकोर्स वो रिकवर होंगे अगले क्वार्टर में। थोड़े बहुत जी एन पी ए उसके अंदर भी आएंगे, नो डाउट। इन्होंने सारा यहाँ पे जीरो कर दिया है जी एन पी ए की वैल्यू को, क्योंकि सारा इन्होंने राइट ऑफ कर दिया है। लेकिन ऑफकोर्स अगले क्वार्टर में कुछ जो पैसा रिकवर नहीं होगा वो वापस से आपको इस ग्रॉस एन पी ए के परसेंटेज में नजर आएगा और ग्रेजुअली फिर से ये इकट्ठा होना शुरू होगा और दोबारा फिर दो साल तीन साल बाद कंपनी फिर से एक बार इसको राइट ऑफ करेगी पूरा एक साथ। क्या इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए? तो देखो आपकी मर्जी है, आपको खरीदना है। प्राइस टू बुक वन पे आपको स्टॉक मिल रहा है, आप खरीदना चाहो खरीद सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आगे ratecut आएगा तो वहां से इनके जो प्रॉफिट्स हैं वो बढ़ेंगे। अगर आप यहाँ पे इनके, इनके क्वार्टरली नंबर्स देखो, जैसे कि यहाँ पे देखो आप करोगे, देखो यहाँ पे मार्जिन एनालिसिस दिया हुआ है। मार्जिन का मतलब क्या होता है, आपने मार्केट से कितना पैसा उठाया और कितने पे आपने ब्याज पे आगे दिया, उसके बीच में कितना गैप है। क्योंकि ये कंपनीज फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस जैसी कंपनीज खुद भी बाहर से पैसा लेती हैं फिर आगे लोन पे देती हैं, ठीक है, तो इनको खुद भी कुछ ब्याज देना पड़ता है। तो ये मार्जिन आगे जाकर धीरे धीरे करके बढ़ेगा, क्योंकि जब ratecut होगा तो इनको आगे फायदा मिलेगा, इनको सस्ता पैसा मिलेगा, फिर आगे कस्टमर्स को देंगे।
नेट नेट ज़्यादा कहानी करे बिना मैं यही बोलूँगा, जिसके पास में है वो होल्ड करो, ज़्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये स्टॉक आपके पेशेंस थोड़े टेस्ट करेगा, एकदम से आपको रिवर्सल होता हुआ उसमें नजर नहीं आएगा। वो इसीलिए क्योंकि अभी लॉस बुक करा है और ऑफकोर्स आगे अगर इनके किसी और सिटी के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो मार्केट वेट करेगा किस तरीके से आगे ये लोग परफॉर्म करें। थोड़ा स्टॉक साइडवेज जाएगा, उसके बाद में आपको चलता हुआ नजर आएगा। जिसको नया खरीदना है आपकी मर्जी है, आप अगर लॉन्ग टर्म तक वेट कर सकते हो, आप इसको देखो, अगर आपको मैं एक टारगेट भी दूँ ना तो टारगेट आपको रखना चाहिए प्राइस टू बुक थ्री तक का, इसके ऊपर ये स्टॉक नहीं जाएगा क्योंकि अनसिक्योर्ड लेंडिंग है, अनसिक्योर्ड लेंडिंग को मार्केट ज़्यादा प्राइस टू बुक नहीं देता। Bajaj finance price to book दस बारह तक ट्रेड करता है क्योंकि उसकी एक डिफरेंट लीग है, वो अलग तरीके से वो टीयर वन सिटीज़ में ज़्यादा ट्रेड, अ, मतलब बिजनेस करता है। आप अगर किसी बैंक को देखोगे तो वो भी प्राइस टू बुक फोर फाइव तक जाता है, ठीक है, अगर अच्छा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उस तरीके से। तो नेट नेट यहाँ पे क्लियरली ट्रेंड नजर आ रहा है, प्राइस टू बुक थ्री है। अगर इसकी बुक वैल्यू बढ़ती जाएगी तो प्राइस स्टॉक का बढ़ेगा क्योंकि बुक वैल्यू के साथ साथ प्राइस टू बुक भी इंक्रीज करेगा। नेट नेट जिसको खरीदना है वो खरीद ले यहाँ पर, लेकिन अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस कर लेना और लॉन्ग टर्म का व्यू जरूर बनाना। शॉर्ट टर्म वाले एंटर मत होना कि यहाँ खरीदूंगा एकदम से स्विंग कर दूंगा, नहीं भाई ऐसा मत करना, क्योंकि ये साइडवेज जाएगा तो आपको फंसा देगा और साइडवेज जाएगा डेफिनेटली। मैंने बहुत चार्ट देखे हैं, ये ऐसे जाएगा ऊपर को, फिर नीचे आएगा, फिर जाएगा, ये वैसे करके ट्रेड करेगा। एकदम से आप सोचो कि ये, अ, छह महीने के अंदर यहाँ पहुंच जाएगा छह सौ के भाव पे, नहीं, क्योंकि अभी बिजनेस थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। आगे जित-, जैसे जैसे करके क्लैरिटी मैनेजमेंट देगा कि कितनी रिकवरी हो रही है, कौन कौन सी सिटी अच्छा परफॉर्म कर रही है, कितनी ब्रांचेस खुल रही है, वो सारी चीज़ों के अकॉर्डिंगली आपको आगे इसमें तेजी बनती हुई नजर आएगी। लेकिन थोड़ा सा आपको कॉशियस रहना होगा। जिसको एवरेज करना है मैं बोलूँगा एवरेज मत करो। आपने अगर ऑलरेडी अपने पोर्टफोलियो का पाँच परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट अगर इसमें लगा दिया है तो और पैसा इसमें मत लगाओ सस्ता देख करके। आप मार्केट में और भी अच्छे स्टॉक्स हैं, चाहे आप टेक्नोलॉजी कैटेगरी में देखो, कंज्यूमर में देखो, ऑटोमोबाइल में देखो, ठीक है, फाइनेंशियल में देखो, ठीक है। फाइनेंशियल में अगर आपको जाना ही है तो आप सिक्योर्ड लेंडिंग की तरफ जाओ, वहाँ पे invest करो, बैंक्स में invest कर लो, वहाँ पे आपको अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे जो इसको आउट परफॉर्म कर देंगे, ठीक है। नया पैसा लगाना है तो नए स्टॉक्स में लगाओ, अच्छे स्टॉक्स में लगाओ, ग्रोथ में लगाओ, क्योंकि अभी भी multibagger स्टॉक्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे। नेट नेट ये पूरा एनालिसिस। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगाओ, हेल्पफुल लगाओ तो प्लीज इन्फॉर्मेटिव जरूर लिखें, हेल्पफुल जरूर लिखें। आप लोगों के कमेंट से मुझे काफी अप्रिसिएशन मिलता है इस तरह की वीडियोस को बनाने में। आप चैनल पे नए हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करने का भी कंसिडर कर सकते हैं। मैं इस तरीके के डिटेल एनालिसिस वीडियोस अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। आप अगर छह महीने पुराना वीडियो भी देखेंगे तो भी आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, एक अच्छी नॉलेज मिलेगी, क्योंकि हम कॉन्फ्रेंस कॉल कवर करते हैं, जो भी कंपनी के अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स एनालिसिस होते हैं हम उसको कवर करते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। Thank you so much.